एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि झा युआन एक ओपन एरिया में आ गया था, जहाँ पे एक गोल्डन कलर का सन होता है। और फिर झा युआन मन में कहता है कि क्या यही सेकंड ट्रायल है, जिसके बाद वो उस गोल्डन सन की तरफ देखते हुए मन में कहता है कि ये तो एक गोल्डन सन है और शायद इस ट्रायल के अंदर स्पिरिट को टारगेट किया जाता है। और ऐसा दिखता है कि जो इस गोल्डन सन के अंदर से स्पिरिचुअल प्रेशर आ रहा है, मुझे उसके सामने टिके रहना है, तो फिर शुरू किया जाए। और ये कहने के बाद झा युआन वहाँ पे बैठ के कल्टीवेट करने लगता है और तभी वो काफ़ी ज़्यादा हैरानी से आंख खोलता है और कहता है कि डिवाइन ग्राइंड स्टोन अपने आप ही एक्टिवेट हो गया है। और देख के ऐसा लगता है कि गोल्डन सन गुस्सा हो गया है primal chaos divine grind stone के ऊपर। और ग्राइंड स्टोन धीरे धीरे रोल करता हुआ आसमान में चला जाता है और वो जाइंट गोल्डन सन के सामने पहुंच जाता है। और जैसे ही डिवाइन ग्राइंड स्टोन टर्न करता है, ये दो विशालकाय एंटिटीज आपस में काफी ज्यादा भीषण तरीके से टकराती हैं, जिसकी वजह से एक काफी ज्यादा खतरनाक शॉक वेव निकलती है आसमान में। और इस चीज की वजह से ऐसा लगता है कि आसमान बस अब टूटने की कगार पे है। और फिर झा युआन बड़े आराम से आसमान की तरफ देखता है, क्योंकि अब गोल्डन सन एग्जिस्ट नहीं करता था आसमान में, क्योंकि अब सिर्फ उस बर्बाद हो चुके गोल्डन सन के कुछ ही अवशेष रह गए थे। और फिर झा युआन इसे एक बोतल के अंदर उतार लेता है और कहता है कि ये गोल्डन लाइट के अवशेष उस गोल्डन सन के हैं जो अभी तबाह हुआ था, और जब मैं लौटूंगा इसे जरूर मैं बिग सिस्टर याओ को दिखाऊंगा और मुझे लगता है कि उन्हें जरूर पता होगा कि ये असल में है क्या। और तभी आवाज आती है कि सेकंड माउंटेन ट्रायल पास। और फिर झा युआन के सामने हम तीन पिलर्स को देखते हैं, जिन्हें देखते हुए झा युआन मन में कहता है कि क्या यही फाइनल ट्रायल है। और फिर हम इन तीन जाइंट पिलर्स के ऊपर तीन फिगर्स को बैठे हुए देखते हैं इनके टॉप पर, जिनमें से पहला पिलर हेवनली सन, दूसरा पिलर डिवाइन ड्वेलिंग और थर्ड पिलर अल्फा ओरिजिन का होता है। और यही चीज इन तीनों पिलर्स के ऊपर लिखा हुआ होता है। और झा युआन इन्हें देख के कहता है कि heavenly sun, divine dwelling, alpha origin ये तीनों ही कितने स्ट्रॉन्ग है और क्या ये वर्ड्स इन तीनों फिगर्स की स्ट्रेंथ को रिप्रेजेंट करते हैं। और तभी हम झा युआन के सामने एक क्लॉक सी बनी हुई देखते हैं एक स्टोन के ऊपर, जिसे देखकर झा युआन कहता है कि क्या मुझे इसकी निडल को स्पिन करने की जरूरत है। जिसके बाद हम इस स्टोन को देखते हैं जिसके ऊपर वो क्लॉक बनी हुई थी और वो तीन पार्ट्स में डिवाइड होती है, जिनमें से सबसे टॉप पर हेवनली सन होता है, जिसके बाद डिवाइन ड्वेलिंग और अल्फा ओरिजिन होता है। इस थर्ड ट्रायल के अंदर तुम्हें इस निडल को स्पिन करना होगा, वो भी इन थ्री स्टोन पिलर्स के सामने, जिससे कि तुम अपने अपोनेंट को सेलेक्ट कर सको। और तुम्हारे पास इसे स्पिन करने के दो चांसेस हैं, जिससे कि तुम अपना न्यू अपोनेंट चूज कर सकते हो।
और फिर झा युआन ये देखकर सोचने लगता है और परेशान होते हुए मन में कहता है कि अगर मुझे डिवाइन ड्वेलिंग स्टेज या फिर हेवनली सन स्टेज का अपोनेंट मिला तो इसका मतलब यह है कि मैं तुरंत ही मारा जाऊंगा। और फिर झा युआन उस नीडल को स्पिन करते हुए मन में कहता है कि चलो इसे स्पिन करते हैं, सौभाग्य से मेरे पास दो चांसेस है इसे स्पिन करने की। और ये नीडल हेवनली सन के ऊपर जाके रुकती है और इस चीज को देख के झा युआन की तगड़ी वाली फट जाती है और वो परेशान होते हुए मन में कहता है कि हे भगवान, इतनी बुरी किस्मत। जिसके बाद झा युआन दोबारा से स्पिन करते हुए कहता है कि सौभाग्य से मेरे पास इसे एक और बार स्पिन करने का मौका है, लेकिन वो अचानक से रुक जाता है क्योंकि उसे ओल्ड जुआन की कही हुई वो बात याद आती है जब उन्होंने कहा था कि जो तुमने अभी पहले कहा था उसे तुम याद रखना। और फिर झा युआन खुद से ही सवाल करते हुए कहता है कि आखिर मैंने पहले ऐसा क्या कहा था, और उससे अचानक से याद आता है कि ओल्ड जुआन ने उससे पूछा था कि क्या वो कॉन्फिडेंट है, जिस पर झा युआन ने कहा था कि इस दुनिया के अंदर एब्सोल्यूट कॉन्फिडेंस नाम की कोई चीज नहीं है, लेकिन जब मुसीबत का सामना करने की बात आती है तब ना ही मैं पीछे हटता हूँ और ना ही मैं डरता हूँ। और फिर झा युआन हैरानी से मन में कहता है कि मुझे डरना नहीं है, अगर मैं इस उम्मीद से इसे दोबारा से स्पिन करता हूं कि मुझे दूसरा अपोनेंट मिल जाएगा तो इसका मतलब यह है कि मेरे दिल के अंदर डर है। क्या सच में ये ट्रायल मुझे दूसरा मौका दे रहा है? और ये सवाल खुद से करने के बाद झा युआन बिना स्पिन किए थोड़ी देर तक वहीं पे खड़ा रहता है, जिसके बाद उस स्टोन के ऊपर से वो अपना हाथ हटा लेता है। और फिर झा युआन कहता है कि अगर मुझे मरना है तो मैं मर जाऊंगा, हेवनली सन स्टेज, क्या तुम्हें सच में लगता है कि मैं तुमसे डरता हूँ? और फिर झा युआन चिल्ला के कहता है कि हेवनली सन स्टेज मैं तुम्हें हरा के रहूंगा। और ये सुनते ही हेवनली सन स्टेज वाले को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो झा युआन के ऊपर काफी ज्यादा प्रेशर डालने लगता है और इस प्रेशर की वजह से झा युआन को काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही होती है। और वो कहता है कि तो ये आतंक होता है एक हेवनली सन स्टेज एक्सपर्ट का। और फिर वो फिगर झा युआन से कहती है कि तुम पीछे हट जाओ। और फिर हम झा युआन को देखते हैं जिसे उस प्रेशर से काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही थी और वो कहता है कि क्या सच में तुम्हें विश्वास है कि मैं इस जेनेसिस प्रेशर से डर सकता हूँ? शायद तुम मुझे अपने हाथ के एक इशारे से ही हरा सकते हो, लेकिन तुम मुझे हार मानने के लिए मजबूर कर दो, ये तो नामुमकिन है। और ये कहने के बाद झा युआन अपना पूरा जोर लगा के उस फिगर की तरफ बढ़ने लगता है और झा युआन को इस तरीके से अपने करीब आते देख वो हेवनली सन स्टेज वाला काफी ज्यादा प्रेशर बढ़ा देता है झा युआन के ऊपर और ये तैयार हो जाता है झा युआन को रोकने के लिए। और फिर हम झा युआन को देखते हैं जो कि बावला सा हो जाता है इस प्रेशर की वजह से, लेकिन वो फिर भी हार नहीं मानता है और आगे ही बढ़ता रहता है। और फिर हेवनली सन गॉड स्टेज वाला काफी ज्यादा गुस्से से झा युआन के ऊपर अपने हाथ से अटैक कर देता है और इतनी ज्यादा एनर्जी की वजह से वो धीरे धीरे करके पूरी तरीके से झा युआन को गायब कर देता है। लेकिन अचानक से झा युआन काफी ज्यादा हैरान होता है क्योंकि जब उसने उसके ऊपर पंच किया था तो वो उसके आर पार निकल के आ जाता है।
और वो फिगर कहती है कि तुम पास हो गए हो। और इसी के साथ फ्रेंड्स ये एपिसोड भी हमारा यहीं पे खत्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.